हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Madhvi academy 2.0 पर। तो मैं आपको 10th class के लिए फिजिक्स के न्यूमेरिकल करा रही थी, जिसमें आपको प्रतिरोध धारा विभवांतर निकालना मैंने आपको सिखाया था पार्ट वन और पार्ट टू में। तो सबसे पहले आप वो वाले पार्ट देख लीजिए, यह इसका लास्ट पार्ट है आज, क्योंकि इसी से आपको पूरा क्लियर हो जाएगा किस तरह से करते हैं। रूल्स आपको क्लियर हो ही चुके होंगे। इसमें मैंने एक क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए भी रखा है, वो आप करके देखना आप कितना कर पा रहे हैं, उसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैं कई वीडियो डाल चुकी हूँ साइंस के, अपलोड हो गए, प्लेलिस्ट भी बना दी है, तो आप उस पर विजिट करके देख सकते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि श्रेणी में कैसे चलते हैं, स्टार्टिंग पे ऐसे करके R one plus R two और समांतर में अपॉन करके चलते हैं। प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, ठीक है, ये ओम लिखा हुआ है। तो इसमें I one ये वाला हो गया और आई टू ये वाला हो गया। तो सबसे पहले I one का निकाल लेते हैं। तो आर वन हमारा क्या है, फोर प्लस इसमें are to यहाँ पे मान लेते टू, क्लियर। तो हमारा सिक्स ओम हो गया। अलग अलग निकालना है इसके लिए, ये हो गया सिक्स। और बैटरी इसमें जो है सिक्स वोल्ट की है ना, ये दोनों के लिए इक्वल है, तो ये बी हमारा हो गया सिक्स, ठीक है, सिक्स वोल्ट। अब हमसे I one का मान पूछा है, तो पहले I one निकाल लेते हैं। I one कैसे निकलेगी, तो I one का, आई का फॉर्मूला क्या होता है, बी अपॉन are होता है, तो ये रख देंगे वी का मान, बी का हो गया हमारा सिक्स और आर का मान अभी हमने यहाँ जस्ट निकाला सिक्स, ठीक है, दोनों सिक्स, तो सिक्स से सिक्स कैंसिल हो गया, तो I one का मान हो गया वन एम्पियर, क्लियर। अभी मैंने केवल इतना पार्ट आपको I one निकाल के दिखाया, फिर हम ऐसे आई टू निकाल लेंगे सेम, फिर दोनों I one I to को ऐड करेंगे तो हमारी फाइनल इसमें आई निकल आएगी, मतलब विद्युत धारा निकल आएगा, क्लियर। देखो फोर और टू सिक्स हो गया, तो आई से हमने बी अपॉन are निकाला, सिक्स अपॉन सिक्स वन आ गया। अब देखो इसमें निकालते हैं इतना वाला, ये हमने आर वन are to माना, इसको आर थ्री और आर फोर कर लेते हैं, तो R three plus R four, श्रेणी में तो सीधा सीधा चलते हैं ना, तो वन प्लस टू कितना हो गया, थ्री ओम हो गया, क्लियर। फिर उसके बाद बीस में सेम रहेगा, फिर से अब आप आई टू का मान निकालेंगे इसमें, तो आई टू इक्वल टू क्या होगा, बी तो इक्वल है तो बी ऐसे ही रहेगा, और आर हमने जो निकाला ये रख देंगे, तो आर ये सिक्स रखेंगे बी, और आर हमने भी कितना निकाला थ्री, इससे काटा हमने, ये आ गया टू गया, थ्री टू या सिक्स टू एम्पियर। धारा का मात्रक एम्पियर होता है और अमीटर से इसे मापते हैं, कई बार आपको बता चुकी हूँ। तो I one हमारा कितना निकला था, फोर और टू सिक्स अपॉन सिक्स वन आया था, I one हमारा वन और आई टू हमारा टू, तो टोटल I जो हमारी धारा निकलेगी I one plus I two, दोनों को वैल्यू को ऐड कर दो, कितना हो जाएगा हमारा इसका, ये हमारा पहले वाला जो निकला था वो वन और सेकंड वाला टू, तो टोटल हो गया थ्री एम्पियर। ये टोटल हमारी धारा निकल आई। क्लियर? इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। एक बार फिर से रिपीट कर देती हूँ। देखो सबसे पहले फोर और टू ऐड कर लो श्रेणी में सिक्स, तो ये जब हम आई निकालेंगे I one तो वी अपॉन are से सिक्स अपॉन सिक्स वन आ जाएगा। फिर इस बार इसको ऐड कर लो टू और वन थ्री, थ्री आ जाएगा तो सिक्स तो सेम रहेगा। इस बार थ्री से डिवाइड दे देंगे, थ्री टू जा सिक्स, ये वन और ये वाला टू, ये I one का मान वन हो गया और आई टू का मान टू हो गया, तो टोटल हमारा वन और प्लस टू, टोटल धारा कितनी निकलाएगी three ampere. Clear? I hope आपको अच्छे से आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं अब इस टाइप का डायग्राम अगर आपको मिले तो क्या करना है। ये तीनों आपका समांतर में अलग जोड़ लेंगे, इन दोनों को समांतर में अलग जोड़ लेंगे, फिर दोनों को श्रेणी में कर देंगे। सबसे पहले इसने टोटल हमसे क्या पूछा है, देखो टोटल प्रतिरोध पूछा है, मतलब पूरा आर निकाल देना है पहले, फिर धारा आई निकालनी, फिर ए और बी केवल इतने के बीच में निकालना है इतना। पहले टोटल में पूरा आर निकालेंगे, ठीक है, फिर आई निकाल देंगे, उसके बाद लास्ट में ए और बी के बीच तीन पूछे, तभी तो सात नंबर में आते हैं ये, और कॉम्पिटेटिव में भी पूछे गए ये क्वेश्चन, ट्वेल्थ में भी आते हैं इस टाइप के, तो सभी के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले इन तीनों को समांतर में जोड़ लेते हैं। ये आप आर वन मान लो, ये are to, ये आर थ्री और ये आर फोर है और ये आर फाइव है, ठीक है। तो सबसे पहले समांतर में लेते हैं R one plus R two और plus one upon R three. तो तीनों की वैल्यू रख दो, वन अपॉन थर्टी, एक मिनट रुको, तो रख देती हूँ direct one upon thirty plus one upon twenty plus one upon sixty. पहले इन तीनों को हम समांतर में जोड़ते हैं, फिर इन दोनों को जोड़ेंगे। तो एलसीएम लेंगे, इसका सिक्सटी आएगा। अब इसमें डिवाइड देते हैं थर्टी का टू सिक्सटी में तो कितनी आ जाएगा, टू टाइम्स थर्टी टू जा, या फिर डायरेक्ट दे लो आप जीरो से जीरो कैंसिल, टू थ्री जाइए, थ्री टाइम्स जाएगा। ये सिक्सटी सिक्सटी कितने बार गया, वन टाइम्स, ठीक है, क्योंकि ऊपर वन है तो मल्टीप्लाई करेंगे तो यही डिजिट आएगी ना। अगर ऊपर यहाँ पे टू वगैरह हो तो आपको ऊपर मल्टीप्लाई करना होता है। अब हमारा ऊपर वन वन है तो हम इक्वली जितनी बार जाए उतना लिखते जाएंगे। प्लस करके कितना हो गया, सिक्स अपॉन सिक्सटी। मैंने आपको बताया था कि इधर हमारा वन अपॉन are चल रहा है, जब वन हटाएंगे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू हमारी पलट जाती है, सिक्सटी अपॉन सिक्स कितना आ जाएगा, टेन। ये आर हमारा हो गया आर डैश। अब आर फोर और फाइव का निकाल लेते हैं अब आर डबल डैश करके। इन तीनों का हमारा मान कितना आया, टेन, इन तीनों का ये हमारा टेन आ गया। फिर से देखो इसका तो हमारा कितना आ गया टोटल टेन। अब इन दोनों का देखते हैं, तो इसको देखें one upon ten plus one upon forty. आप कॉपी पे करेंगे तो वन अपॉन आर फोर और आर फाइव कर लेंगे इसका, ये तीन तक थे, ये फोर, ये फाइव हो गया, तो इसका एलसीएम फोर्टी आएगा। फिर से डिवाइड दो, टेन फोर जा तो फोर टाइम्स हो गया, फोर्टी वन जा तो वन टाइम्स हो गया, एक ही प्लस है यहाँ पे, ठीक है। फाइव अपॉन फोर्टी, तो आगे हमारा one upon R dash double dash कर लेंगे यहाँ पे, तो वैल्यू पलटेगी ना, तो आर डैश हमारा कितना आएगा फोर्टी अपॉन फाइव। तो इस तरह से हमारा कितना आया एट। इन तीनों का निकला टेन और इन दोनों का निकला समांतर में जोड़ने पर एट। तो टोटल आर कितना हो जाएगा हमारा टेन और एट को प्लस कर दो तो फाइनल आर हमारी कितनी हो जाएगी एटीन। क्लियर। तो टोटल आर हमारा कितना निकलेगा टेन प्लस एट, कितना आ जाएगा एटीन ओम। आप ओरली सुनते जाओ पहले मैंने क्या किया है, देखो टेन ओम प्लस एट, तो ये हमारा टोटल एटीन ओम फाइनल निकल आया। अब सेकंड क्वेश्चन उसने पूछी हमसे धारा आई, तो आई निकाल देंगे। आई बराबर फार्मूला भी बताया बी अपॉन आर होता है, तो बैटरी इसमें देखो कितनी देर की ट्वेल्व और आर हमने टोटल एटीन निकाला है, इसे आप काट लो, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री सिक्स जा एटीन, फोर अपॉन सिक्स, और काटना तो टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, इस तरह से हमारा टू बाई थ्री आ जाएगा। पॉइंट में निकालोगे तो पॉइंट सिक्स सिक्स आएगा, आप सिक्स सेवन भी कह सकते हैं, ठीक है, सिक्स सेवन एम्पियर। ये हो गया हमारा आई का मान। अब देखो लास्ट में पूछा उसने ए बी के बीच विभवांतर, तो यहीं पे मैं बता देती हूँ बी बराबर क्या होता है, जब आई बराबर बी अपॉन आर तो बी बराबर क्या होगा आई इंटू आर, बी यहाँ पर विभवांतर है, आर प्रतिरोध है, धारा आई धारा है हमारी, ठीक है। तो बी निकालेंगे तो आई इंटू आर, तीनों निकाल दे रही हूँ मैं ये। आई अभी हमने निकाली है, इसमें जीरो पॉइंट सिक्स सेवन है, तो point six seven multiply R A और बी के बीच पूछा तो ए और बी के बीच में हमने कितना निकाला था बी आर एट निकाला था ना, ये तो इसका था टेन, केवल ए बी का पूछा तो हम ए वाला एट ले लेंगे, इसका मल्टीप्लाई कर दो यहाँ पे, ठीक है। एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स का सिक्स आ जाएगा, कैरी फाइव, एट सिक्स जा फोर्टी एट, फोर्टी एट और फाइव कितना हो जाएगा फिफ्टी थ्री, और पॉइंट एक के बाद है तो एक पॉइंट यहाँ लगा देंगे, fifty three point six. Clear. एक बार फिर से देखो, इन दोनों को पहले तीनों का समांतर, फिर इन दोनों का समांतर, फिर इन दोनों का आंसर हमने श्रेणी में कर दिया, तो हमारा फाइनल कितना आया एटीन, इसका टेन इसका एट। फिर हमने आई निकाल दी बी अपॉन आर से, ठीक है, एटीन ये इसका डिवाइड करके जीरो पॉइंट सिक्स सेवन। फिर हमारा ए बी के बीच विभवांतर पूछा था तो हमने ये वाला फॉर्मूला लगा दिया, आई का मान जीरो पॉइंट सिक्स सेवन और आर जो ए बी के बीच निकला था वो रख देंगे एट, फिर इसका मल्टीप्लाई करके आ जाएगा हमारा पॉइंट एक के बाद यहाँ पॉइंट रख दें, विभवांतर का मतलब वोल्ट होता है। क्लियर, इस तरह से कर लेते हैं। मैं आपको धीरे धीरे इसलिए बता रही हूँ, बार बार रिपीट कर रही हूँ, इससे एक बार में आपका माइंड में फिट हो जाए। एक और देखते हैं इस टाइप का। देखो पहले क्वेश्चन देखो, ए और सी के बीच आर निकालना है, ठीक है, और धारा का मान आई पूछा है और ए बी के बीच विभवांतर पूछा है। तो पहले ए सी के बीच हम आर निकाल लेते हैं यहाँ से। तो ए और सी इसके बीच में आर निकालने का तरीका क्या होता है कि पहले हम इसको और इसको श्रेणी में जोड़ना, तो जोड़ लो श्रेणी में, डायरेक्ट रख दे रही हूँ मैं आपको कॉपी में, आपको कॉपी में जब करना तो लिख के करना है कि वन ओम और वन ओम को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर टू ओम आ गया। फिर इस वाले टू को हम इसके साथ समांतर में जोड़ देंगे, समांतर का वन अपॉन में चलता है तो वन अपॉन आर, ये हो गया हमारा आर वन, और जो हमारा ये निकल के आया अभी इसको are to मान लो, तो ये वाला टू यहाँ रख देंगे और ये वाला टू यहाँ रख देंगे फिर से, तो टू अपॉन टू, टू वही है, टू अपॉन टू, वन और वन टू हो गया, वैल्यू पलटोगे तब भी टू ही रहेगा, तो सेम आपका वन आ जाएगा। तो फाइनल आर हमारा कितना आ गया वन ओम। ये और ये श्रेणी में जोड़ना है, एक और एक दो, दो के साथ दो समांतर में, तो हमारा फाइनल एक आ गया। अब निकाल लेंगे इससे आई। और अगर ए बी के बीच पूछा होता तो क्या करते, तो हम ये और ये श्रेणी में जोड़ लेते, ठीक है, ये वाला दो और एक तीन, और तीन के साथ एक ये जोड़ते समांतर में, तो हमारा ए बी के बीच निकल आता। क्लियर। ए सी का पूछे तो इन दोनों को श्रेणी ये समांतर, ए सी पूछे तो ये दोनों श्रेणी ये समांतर, ठीक है। और ए बी पूछे तो ये दोनों एक और दो तीन श्रेणी आ जाएगा, तीन के साथ एक समांतर में। अब देखो आई, आई फिर से वही बी अपॉन आर होता है, तो बैटरी यहाँ पे टू दे रखा है, टू रख देंगे। आर अभी हमने एक निकाल ही लिया है, एक का भाग देंगे यहाँ पे तो दो ही रहेगा। सपोज अगर वन अपॉन टू होता तो जीरो पॉइंट फाइव आ जाता, पर एक का देंगे तो दो, दो ही रहेगा। उसके बाद ए बी के बीच विभवांतर, अब इसमें आप कंफ्यूज मत होना, बी भी हमारा यहाँ पे जो प्रतिरोध निकला था अभी हमारा ए और सी का, यही आ जाएगा, ठीक है, एक वोल्ट।
ऐसा क्यों? क्योंकि समांतर क्रम में जो प्रतिरोध जुड़े होते हैं उनका विभवांतर भी समान होता है। तो हमने जो एक निकाला था, एक टोटल आर जो एक निकाला था वही हमारा विभवांतर कहलाएगा। तो इस तरह से तीनों हो जाते हैं। अब एक क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क में देती हूँ, यही क्वेश्चन बस आपको वैल्यू पार्ट देती हूँ इसमें, ठीक है। वैल्यू पार्ट दे रही हूँ, यहाँ पे थोड़ी चेंज कर दे रही हूँ वैल्यू, तो आप इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में देना। यहाँ पे देखो थ्री है, ठीक है, और यहाँ पे भी थ्री है, ये दोनों थ्री थ्री है। और यहाँ पे बैटरी कर लेना टेन, टेन वोल्ट, और यहाँ पर है टू, टू ओम, और यहाँ पे भी टू ओम, ठीक है। ये दोनों टू टू है इस साइड और इधर हमारा थ्री थ्री है, बैटरी यहाँ पर टेन है। अब इसमें से आपको टोटल धारा हमें बतानी है, तो आप पहले आई वन निकालना, फिर आई टू निकालना, फिर दोनों को ऐड कर देना, ठीक है। अगर आपने अच्छे से देखा होगा स्टार्टिंग तो आप आराम से इसका आंसर कर लेंगे। वैल्यू इधर थ्री और थ्री है, इधर टू और टू है, जहाँ पे वन और फोर है यहाँ पे टू टू है। क्लियर? तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना, और आपको वीडियो कैसा लग रहा है ये भी आप मुझे ज़रूर बताएं, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता रहे। और वीडियो जितना हो सके शेयर ज़रूर कर दीजिए, जो भी बच्चे स्टडी कर रहे हैं उनकी हेल्प हो सके। Thank you so much.